कोरोना महामारी से बचाव के लिए पूरी दुनिया को वैक्सीन का इंतजार है। दुनिया के कई मुल्क वैक्सीन बनाने की कोशिशों में जुटे हैं। उनमें से कई क्लिनिकल ट्रायल से ह्यूमन ट्रायल तक सफल भी हो गए हैं, लेकिन मंगलवार को रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने दावा कर दिया कि उनके यहाँ दुनिया की पहली कोरोना वैक्सीन तैयार हो गई है। रूस के स्वास्थ्य मंत्रालय से भी मंजूरी मिल गई है। साथ ही पुतिन ने यह भी बताया है कि उनकी अपनी बेटी को इस वैक्सीन का पहला टीका दिया गया है। रूस के वैक्सीन बनाने के दावे के बाद पूरी दुनिया में इस पर चर्चा तेज हो गई है। हर किसी को वैक्सीन का इंतजार है। ऐसे में सवाल यह भी है कि क्या WHO इस वैक्सीन को मंजूरी देगा, क्या भारत में ये वैक्सीन लाई जाएगी? ऐसे कई तमाम सवाल हैं जिसका जवाब हर कोई जानना चाहता है। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने 11 अगस्त को टीवी के जरिए देश और दुनिया के सामने आए और कोरोना वैक्सीन बनाने की जानकारी दी। पुतिन ने बताया कि उनके देश ने दुनिया की पहली कोरोना वैक्सीन बना ली है। करीब दो महीने के ह्यूमन ट्रायल के बाद इस वैक्सीन को रूस में मंजूरी दे दी गई है। इस वैक्सीन का नाम sputnik v है। ये नाम भी खास है क्योंकि स्पुतनिक दुनिया की पहली सैटेलाइट का नाम था जिसे सोवियत संघ ने उन्नीस सौ सत्तावन में लॉन्च किया था। इस सैटेलाइट से जोड़कर रूस ने दुनिया की पहली कोरोना वैक्सीन का नाम दिया है। रूस के रक्षा मंत्रालय और गमालिया नेशनल सेंटर ने मिलकर स्पुतनिक वैक्सीन को बनाया है। इसके क्लिनिकल ट्रायल 100% तक सफल रहने का दावा किया गया है। क्लिनिकल ट्रायल 18 जून को शुरू किया गया था। इस ट्रायल में 38 वॉलंटियर्स शामिल हुए हैं। रूस का दावा है कि ट्रायल के दौरान इन वॉलंटियर्स में वायरस के खिलाफ इम्यूनिटी विकसित हुई है। ट्रायल के बाद पहले ग्रुप को 15 जुलाई और दूसरे ग्रुप को 20 जुलाई को डिस्चार्ज कर दिया गया था। हालांकि एक बड़ी खबर यह है कि इस वैक्सीन का अभी फाइनल ट्रायल होना बाकी है। ऐसे में इसके अप्रूवल को लेकर भी सवाल खड़े हो रहे हैं, क्योंकि हैरानी की बात यह है कि वैक्सीन पर फेज थ्री का ट्रायल शुरू होने से पहले ही रूस के स्वास्थ्य मंत्रालय ने इसे मंजूरी दे दी। बता दें कि फेज थ्री के ट्रायल में बड़ी संख्या में लोगों पर ट्रायल किया जाता है। आमतौर पर इस सफल ट्रायल के बाद ही वैक्सीन को पब्लिक यूज के लिए मंजूरी दी जाती है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने इस वैक्सीन के तीसरे चरण के ट्रायल में होने की बात कही है। रूस के साथ WHO approval पर चर्चा कर रहा है। WHO ने पहले कहा था कि अगर किसी वैक्सीन का तीसरे चरण का ट्रायल किए बगैर ही उसके उत्पादन के लिए लाइसेंस जारी कर दिया जाता है तो ये बहुत खतरनाक कदम साबित हो सकता है। आपको बता दें कि वैक्सीन का एडवांस क्लिनिकल ट्रायल यानी फेज थ्री का ट्रायल 12 अगस्त से शुरू होने जा रहा है। इस ट्रायल में यूएई, सऊदी अरब, फिलीपींस और ब्राजील भी शामिल हो रहे हैं। पहले और दूसरे फेज का ट्रायल 1 अगस्त को पूरा हो चुका है। भारत में भी अब यह सवाल उठने लगे हैं कि क्या यह वैक्सीन भारत में आएगी और इसका इस्तेमाल क्या भारत में किया जाएगा। इस संबंध में दिल्ली एम्स के डायरेक्टर Randeep Guleria ने कहा है कि वैक्सीन के इस्तेमाल के लिए दो बातें महत्वपूर्ण हैं।
पहले यह कि यह स्पष्ट करना होगा कि वैक्सीन सुरक्षित है या नहीं, यानी इसका कोई साइड इफेक्ट तो नहीं है। दूसरा यह है कि वैक्सीन कितनी कारगर है, यानी इसके इस्तेमाल से शरीर में इम्यूनिटी बढ़ रही है या नहीं, और कोरोना से लड़ाई में यह कितनी कारगर है, यह देखना भी जरूरी होगा। आपको बता दें कि भारत में कोरोना वैक्सीन की खरीदारी, इसके प्रबंधन और परिवहन समेत अन्य पहलुओं पर विचार करने के लिए नीति आयोग के सदस्य डॉक्टर वी के पाल की अध्यक्षता में एक राष्ट्रीय विशेषज्ञ समूह का गठन किया गया है, जो इस संबंध में सरकार को सलाह देगा। आपको एक और बात बता दें कि यह वीडियो केवल जानकारी देने के लिए बनाया गया है। Bihari news corona vaccine बनने का कोई दावा नहीं करता है। साथ ही आपसे यह अनुरोध करता है कि कोरोना से जुड़े किसी भी दवा का इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह से ही करें। धन्यवाद।